हलो दोस्तों आप सब कैसे हैं ? आज सिखाने जा रही हूँ एक और निउ डिजाइन का बलाउज ये बहुती प्यारा बना है, ये देखें बहुती सुन्दर आई हुई है इसकी गले की फिटिंग देखें बहुत सुन्दर आई हुई है मेरी वीडियो परसंद आए तो लाइक करें, सस्क्राइब करें, जदा जदा वीडियो सेर करें बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो की नौटिविकेशन आप तक पहुंच सके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं यह देखो, ब्लाउज बनाने के लिए मैंने दो कलर लिए हैं, टैन नमर की सलाई यूज करूँगी और यह पिंक कलर से मैं फिंदे डालूँगी मैं आपको ज़्यादा बड़ा नहीं बता रही हूँ यह देखें, इस तरह से हमें फिंदे डाल लेने हैं आप अगर 34 नमर का बना रही हैं, 32 नमर का बना रही हैं तो इसमें 120 फिंदे डालें और एक अई पल्ले से मैं ब्लाउज को बना के दिखाऊंगी हमें डबल पल्ले नहीं बनाने पड़ेंगे जैसे हम एक इदर से बनाते हैं एक अई पल्ले से हम दो पल्ले बना लेंगे और ब्लाउज बनके तयार हो जाएगा यह बहुत इजी तरीके से हो और बहुत बिल्कुल नीव डिजाइन है और 36 नमर के लिए बनाएं तो 130 फिंदे डालें मैं आपको कम फिंदों में बता रही हूँ यह देखें फिंदे आप जोडे से डालेंगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारे, बारे, तेरे, चौदे, पंद्रे, सोले, सत्रे सत्रा दूनी, चौतिस, चौतिस फिंदों में मैं बता रही हूँ आपको, आपको जब लाउज बनाना है बत्तिस नम्मर का या चौतिस नम्मर का तो आप एक सुबीस फिंदे ले ले चौतिस के लिए एक सुचोविस ले ले और बत्तिस के लिए एक सुबीस फिंदे इस तरह से हम सादा सादा बनाएंगे ये मेरा बाउडर रहेगा पूरी रो हम इसी तरीके से निकालेंगे आप ध्यान से देखिएगा ताकि आप अच्छे से बना सकें पूरी रो कम्प्लीट कर लेती हूँ इसी तरह से फिर मैं आपको आंगे का बताती हूँ पूरी रो मैंने कम्प्लीट कर लिये अब इधर से भी हमें उल्टा बनाना है इस तरह से पूरी रो इसी तरह से ये दूसरी सलाई में निकाल लेती हूँ इसी तरह से हमें दो सलाईया और निकालनी है इधर की साइथ हमारा सीधा सीधा है और इधर की साइथ हमारा उल्टा उल्टा है तो दो सलाई यहां इसी तरह से और निकाल लेती हूँ, फिर मैं आपको आंगे का बताती हूँ, अब देखो, यहां पे मैंने 4 सलाई निकाल ली है, तोटत 4 समय, दो इदर से, दो उदर से, अब देखें, हमने बाइट के लल लगा लिया है, अब देखो, एक, दो, दो के बनाएंगे, इस तरह से, इस तरह पे से लूप बनाते हैं, एक, दो, दो के बाद पर देखें, एक, दो, तीन, तीन के बाद, फिर से हमने एक लूप बनाया, एक, दो, फिर तीन, तीन सलाई नीचे जाएंगे, और लूप को बना लेंगे, फिर देखें, दो, एक, दो, तीन, पूरी रो में हमें इसी तरीके से बनाना है, आप ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, और थोड़ा लूज बनाना है, यह देखें, तो पूरी रो इसी तरह से बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, पूरी रो मेंने कम्प्लीट कर लिए, अब इधर से देखो, ध्यान देखिएगा, ध्यान से, जो लूप बाला फिंदा है, उसको मैं उतार लूँगी, और दो फिंदे ऐसे ही बिल ल हमें इसी तरीके से दो फिंदे बिनते जाएंगे, और लूप बाला फिंदा है, उसको सिलिप करते जाएंगे, यह देखें, इस तरह से, तो पूरी रो इसी तरह से बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे का बताती हूँ, यह देखो, उल्टी साइट से मैंने कम्प्लीट कर लिया है, अब देखो, एक फिंदे को तारा, आप देखें द्यान से, इस तरह से, एक लूप बाला फिंदा, एक आंगे से फिंदे को, इस तरह से बुन लिया, इसको इस तरह से उठाएंगे, लूप बाला फिंदे को, और दूसरे वाले फिंदे के साथ में इस तरह से ब बुन दिया, यह देखे, ध्यान से देखते जाएगा, इसको उठाएंगे, इस तरह से बुनते जाएंगे, पूरी रो में हमें इसी तरीके से बनाना है, यह देखे, डिजाइन बनती जा रही है, यह देखे, इस तरह से, तो मैं बना लेती हूँ, पूरी रो को कम्प्लीट कर लेती हूँ, इसी तरह से, फिर मैं आपको आंगे का बताती हूँ, ये देखो पूरी रो मेंने complete कर लिए अब इधर से देखें आप कहीं कुछ नहीं करना है सिर्फ उल्टा उल्टा इस तरह से बुनते जाएंगे इस तरह से पूरी रो में इसी तरह से निकाल लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखो पूरी रो मेंने कम्प्लीट कर लिए अब डिजाइन का पैटर्न चेंज हो जाएगा अब यहाँ पर डिजाइन बनीती अब यहाँ पर डिजाइन बनेगी अब देखें कलर हम चेंज कर लेंगे अब देखें एक दो और यह तीन इस तरह से इसको लूज कर लेंगे थोड़ा सा फिर से देखें एक दो अब यहाँ पर देखें एक दो तीन यह देखें डिजाइन यह बहुत सुन्दर लगती है बनने पर और इसका मैं बाउडर बना रही हूँ यह देखें और यह चचचच सलाइन की डिजाइन है चाच सलाइन में यह डिजाइन कम्प्लीट हो जाती है यह देखें इसी तरह से एंड तक बना लेंगे और यह बहुत जल्ली बनती है अगर बिंगनर है थोड़ा बहुत जानते हैं बनाना बो भी अगर दीरे दीरे बनाएंगे तो इसको बना सकते हैं यह देखें इस तरह से पूरी रो आपको मैंने इसी तरह से दिखाई है देखें ताकि आप अच्छे से पना सकें यह देखें लास्ट में देखें अब यहां से यह देखें अब उल्टी से देखें लूप बाला फिंदा हम उतार लेंगे दो फिंदे हम बुनते जाएंगे यह देखें पूरी रो में हमें इसी तरीके से बनाना है कि मैं बना लेती हूं फेरांगे का आपको दिखाती हूं यह देखो डिजाइन इस तरह से लग रही है यह बहुत ही खुश्यूर्त लग रही है यह देखें इस तरह से अब देखें फिर से देखें अब यह सइड वाला फिंदा हे इस तरह से हम कर लेंगे को उठाएंगे इसके साथ में यह देखें कि इस तो इसी तरह से डिजाइन को हम बनाते जाएंगे तो भागते जाएंगे और बनाती जाएंगे आभी यह देखें इसी तरह से मैं बना लेती हूं फिर आपको दिखाएं यह देखो मैंने बाउडर 120 फिंदों में मैंने इसको बनाया है तो एक से बीस फिंदे यहां पे हैं यह देखें एक से बीस फिंदे और 60 फिंदों में हमने देखें यह वाला एक पार्ट बना लिया है अब दूसरा पार्ट किस तरह से बनेगा वो आप देखें 60 फिंदे इदर है 60 फिंदे इदर है तो टोटल एक सो बीस फिंदे है अब देखें यहां पे दो का एक पूरी रो इसी तरह से साइट से हमने ने दो का एक कर दिया पूरी रो इसी तरह से मैं कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ अब फिर से देखें एक किदर से दो का एक करेंगे आप फिंदे कम हो रहे हैं दो फिंदे मैंने कम कर दिये तो 58 फिंदे बचे हुए हैं और बनाना हमें सीधे सीधा है एंड तक पूंशती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखो पूरी रो मैंने रो कम्प्लीट कर लिए अब देखें यहां पे उल्टी साइड से 2 का? फिर से इस तरह से हर सलाईव में हमें 2 का? एक करना है उल्टी साइड से गले की तरफ से और सीधी स फिर बाहर की साइड से आपको बताते हैं, ये देखें, बाहर की तरफ से, दो का एक, इसी तरह से आपको बनाना है, दोनों साइड से हम, दो का एक करते जाएंगे, उपर सोले फिंदे बचेंगे, सोले फिंदे बचेंगे, तो इसी तरह से मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको सोले फिंदे बताती हूँ, कि सोले फिंदे आँगे, किस तरह से हम करेंगे, ये देखो मैंने बना लिया है यहाँ पर मेरे पास 16 फिंदे बचे हुए हैं ये देखें आप गिन सकती हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब देखें एक सलाई हम इधर से पूरी निकाल देंगे ना इधर से कोई फिंदे को कम करना है ना उधर से दो सलाई निकाल लेनी है एक, उल्टी से तो उल्टी से से मैंने निकाल ली अब सीडी से निकाल ले हुँ ये देखें अब देखें इन फिंदों को दो का एक करते हुए उतार देएंगे ये देखें उतार लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ ये देखो दोनों पले बनके तयार हो गए है ये देखें ये मैंने डबल कर दिये ये देखें इस तरह से इस तरह से ये देखें बनके तयार हो गए है अब मैं इसका गला बताऊंगे ये देखो पहले मैं पीछे का गला बनाओगे तो गले बनाने के लिए पहले मैं फिंदे बरोंगे ये देखे फिंदे मुझे यहीं से बनना है ये देखे इस तरीके से और इसी कलर से बनने है दूसरा कलर अभी नहीं लगाएंगे यहां से लेके यहां तक इस तरह से मैं फिंदे उठा लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखें अब हम बीच में आ गए हैं तो यहां से हम एक फिंदे को उठाएंगे बीच अमबीच से यह देखें यहां पर जाली नहीं होनी चाहिए इस तरीके से मुझे फिंदे को उठाना है ताकि जाली ना पड़े यहां पर अगर छोटा सा होल हो गया तो अच्छा नहीं लगएगा इस तरह से हमें फिंदे को उठाना है बीच का फिंदा है इधर साइट हमने फिंदे बाल लिए अब इधर साइट भी हम फिंदे उठाएंगे तो मैं फिंदे उठा लेती हूं फिर आपको बताती हूं टोटल मैंने कितने फिंदे उठाए हैं एक साइट से कितने उठाए और एक साइट से कितने उठाए इस साइट उठाएंगे जितने उतने ही इधर उठाएंगे तो उठा लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ